हेलो दोस्तों, मैं Arvind Khurana आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel GENIUS ACADEMY Lalpur Udham Singh Nagar पे। आज हम डिस्कस करेंगे अकाउंट्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक goodwill. Goodwill क्या है और goodwill की क्या इंपॉर्टेंस है बिजनेस की अकाउंटिंग के कॉन्टेक्स्ट में। अकाउंटिंग के कॉन्टेक्स्ट में हम goodwill को दो तरीके से ट्रीट करते हैं, एक Valuation of goodwill और उसके बाद ट्रीटमेंट ऑफ goodwill. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ goodwill की वैल्यूएशन से जुड़े सभी टॉपिक्स पे बात करूंगा। आइए बिना टाइम गवाए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो goodwill पे हम बात करेंगे, goodwill क्या है। तो goodwill जैसा कि हम सभी जानते हैं, goodwill is the monetary value of reputation, trust and earned name in the market over the time. इसका मतलब हुआ कि goodwill कुछ और नहीं बल्कि एक लंबे समय में कमाया गया नाम, विश्वास है जो एक व्यापारी मार्केट में रह के कमाता है। उसी goodwill की वजह से, उसी नाम की वजह से उसके द्वारा जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट होता है, जो एक नॉर्मल व्यापारी कमाता है, वो उसकी goodwill है। जिसे हम आसान शब्दों में कह सकते हैं, in simple words we can say it is the difference between actual profit of a business as compare to the average profit of same industry in the market. कि अगर कोई नया बिजनेस, नई <clears throat> नया बिजनेस मार्केट के अंदर आता है तो वो जो प्रॉफिट कमाता है और एक वही बिजनेस करने वाला पुराना जो है व्यापारी जो प्रॉफिट कमा रहा है, इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस होगा वो डिफरेंस कुछ और नहीं बल्कि इनकी goodwill है। सपोज एक व्यापारी उसी बिजनेस के अंदर एक लाख रुपए महीने के कमाता है और वही बिजनेस कोई नया व्यापारी मार्केट के अंदर करने आता है और वो पचास हज़ार रुपये कमा रहा है। वही मार्केट, वही प्रोडक्ट, वही खरीदने वाले लोग, लेकिन फिर भी प्रॉफिट में इतना डिफरेंस किस वजह से? सिर्फ और सिर्फ goodwill की वजह से। We need to compute the goodwill in the context of the following manner. हमें अकाउंट्स में goodwill क्यों वैल्यूएशन करनी पड़ती है, तो उसके दो रीज़न है। एक, special cases of partnership, partnership में हमको goodwill की वैल्यूएशन करनी होती है, और दूसरा कंपनी के कॉन्टेक्स्ट में जब हम अमलगमेशन और मर्जर चैप्टर को पढ़ते हैं तो वहाँ हमको goodwill की ज़रूरत पड़ती है। पार्टनरशिप में जिन जिन टॉपिक्स में हमको goodwill की ज़रूरत पड़ती है, पार्टनरशिप में हमको जहाँ जहाँ goodwill की वैल्यूएशन की ज़रूरत पड़ती है या goodwill का ट्रीटमेंट होता है वो जगह है change in profit sharing ratio. इसका मतलब जब पुराने पार्टनर वही पार्टनरशिप में रहते हुए अपने प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो को चेंज करते हैं। दूसरा, admission of a new partner, जब फर्म के अंदर किसी नए पार्टनर का एडमिशन करना हो, या फिर रिटायरमेंट ऑफ एनी पार्टनर, पुराने पार्टनर्स के बीच में से कोई पार्टनर अपनी इच्छा से फर्म को छोड़ता हो, छोड़ रहा हो, या फिर किसी पार्टनर की सडन डेथ हो जाए, डेथ ऑफ एनी पार्टनर, या फिर हमारी पार्टनरशिप फर्म ही सेल आउट हो जाए, एक पार्टनरशिप फर्म किसी दूसरी पार्टनरशिप फर्म को सेल आउट हो गई है, या पार्टनरशिप फर्म का कन्वर्जन हो गया है एज अ कंपनी। तो इन सभी जगहों पे पार्टनरशिप के कॉन्टेक्स्ट में हमको goodwill की वैल्यूएशन करनी पड़ती है। हमको पता होना चाहिए कि हमारी फर्म की क्या goodwill है, तभी हम इसको ट्रीट कर पाएंगे। तो goodwill को वैल्यूएशन के, goodwill वैल्यूएशन के लिए हमारे पास कुछ फॉर्मूले हैं, कुछ मेथड्स हैं जिनकी मदद से हम goodwill की वैल्यूएशन करते हैं। तो वो मेथड्स कौन-कौन से हैं, आइए हम उन पर बात करते हैं। तो goodwill वैल्यूएशन के लिए हमारे पास मेनली चार मेथड है, जिनमें से पहला है Average profit method, दूसरा Weighted Average profit method, फिर Super profit method और चौथा है capitalisation method. Capitalise capitalisation method के अंदर हम goodwill दो तरह से निकालते हैं, एक होता है कैपिटलाइजेशन ऑफ Super profit और दूसरा होता है कैपिटलाइजेशन ऑफ एक्चुअल प्रॉफिट। दोनों ही मेथड में जब हम goodwill वैल्यूएशन करते हैं आंसर हमारा एक ही आता है, चाहे हम इस मेथड को फॉलो करें या हम इस मेथड को फॉलो करें, आंसर पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो कुल मिला के हमारे पास goodwill के लिए चार मेथड हैं, Average profit method, Weighted Average profit method और Super profit method, capitalisation method. Capitalisation method में दो मेथड हैं हमारे, capitalisation of Super profit, capitalisation of actual profit. लेकिन इससे पहले भी एक बात जो हमको ध्यान रखनी है वो ये है कि goodwill हमारी बुक्स में तभी एंटर करती है जब हम goodwill को एक्चुअली पेड करते हो। अगर हमने goodwill को परचेज किया है तभी goodwill हमारी बुक्स में एंटर करेगी, अदरवाइज इन्हीं स्पेशल टॉपिक्स में हमको goodwill की वैल्यूएशन करनी है, goodwill को अपनी अकाउंट्स की बुक में रेस करना है और इमीडिएटली राइट ऑफ कर देना है अगर हमने goodwill की कोई कीमत नहीं चुकाई है। तो बात करते हैं व-, सबसे पहले Average profit method की। आइए Average profit method में goodwill कैसे वैल्यूएशन करते हैं। तो देखिए बहुत सिंपल है ये, सबसे आसान Average profit method. Goodwill is equal to summation of N year profit upon N year into number of purchase year. इसका मतलब हुआ जितने साल का हमारे को प्रॉफिट गिवन होगा हम उन सभी ईयर के प्रॉफिट को जोड़ देंगे, जितने ईयर का प्रॉफिट है नंबर ऑफ ईयर से हम डिवाइड कर देंगे, जो भी Average profit आएगा उसको हम परचेज ईयर से मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारा आंसर हमारे सामने होगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपके सामने एक छोटा सा एग्जाम्पल ड्रॉ किया है। यहाँ पाँच साल का प्रॉफिट हमारे सामने है। पहले साल में तीस हज़ार का प्रॉफिट है, दूसरे साल में पचास हज़ार का प्रॉफिट है, फिर तीसरे साल में दस हज़ार का प्रॉफिट है, चौथे साल में चालीस हज़ार का प्रॉफिट है और पाँचवें साल में लॉस है पाँच हज़ार रुपये का। परचेज ईयर हमारे सामने तीन है। देखिए किस तरह से हमारा आंसर आएगा। Solution, goodwill is equal to one two three four and five divide by five. Average profit हमारा तीस और पचास अस्सी और दस नब्बे और चार एक लाख तीस हज़ार माइनस पाँच हज़ार एक लाख पच्चीस हज़ार divide by five twenty five thousand into number of purchase year seventy five thousand is the answer. ये हमारा Average profit के अकॉर्डिंगली आंसर आ जाएगा। लेकिन जब हम Average profit से goodwill वैल्यूएशन करेंगे goodwill का, तो हमको इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि जो हमारा प्रॉफिट है, प्रॉफिट हमारा नॉर्मल होना चाहिए। इसमें किसी भी तरह का एबनॉर्मल लॉस या एबनॉर्मल गेन शामिल नहीं होना चाहिए। मैंने आपके सामने नोट के तौर पे रख दिया है कि if there is any abnormal loss और abnormal gain is given in the question, the effect of the same will be remove before computation of goodwill.
अगर हमारे को कोई एबनॉर्मल गेन या एबनॉर्मल लॉस दे रखा है तो उसके इफेक्ट को हमको हटाना होगा। एक छोटा सा एग्जांपल मैंने इसके लिए आपके सामने ड्रॉ किया है। तीन साल का प्रॉफिट हमारे सामने है। There <clears throat> three year profit is given below. 2017 में 60,000 का प्रॉफिट है, 2018 में 90,000 का है और 2019 में 50,000 का प्रॉफिट है। नंबर ऑफ परचेज ईयर हमारे सामने दो है। क्वेश्चन आपसे कहता है find goodwill if in the given profit and loss following loss and profit is included. क्या है वो देखिए, 2017 में एक एसेट्स हमने बेची जिसपे हमारे को 30,000 का प्रॉफिट आ रहा है और 2019 में क्लोजिंग स्टॉक की अंडर वैल्यूएशन हुई है 5,000 रुपये। हम जानते हैं कि एसेट्स को बेचने से जो प्रॉफिट आता है वो अपने नेचर में एबनॉर्मल है और क्लोजिंग स्टॉक की अंडर वैल्यूएशन होने की वजह से हमारा प्रॉफिट 5,000 रुपये कम हो जाएगा। दोनों ही लॉस और प्रॉफिट अपने नेचर में एबनॉर्मल है, तो इसके इफेक्ट को हमको हटाना होगा। इफेक्ट को हम हटाएंगे। देखिए सबसे पहले हमने प्रॉफिट रखा 2017, 18, 19, इनमें 60,000, 90,000 और 50,000 का प्रॉफिट है। जो एसेट्स को सेल करके एबनॉर्मल गेन आ रहा है उसको हमने हटा दिया। टोटल गेन 60,000 का था, टोटल प्रॉफिट हमारा 60,000 है, जिसमें से हमने एबनॉर्मल गेन हटाया तो हमारा नॉर्मल प्रॉफिट कितना बचा, 30,000 रुपये। 2018 के रिगार्डिंग कोई एडजस्टमेंट नहीं था, सेम प्रॉफिट आ गया। 2019 में हमारा प्रॉफिट 50,000 रुपये आ रहा था और क्लोजिंग स्टॉक का अंडर वैल्यूएशन था 5,000 रुपये, जिसकी वजह से हमारा प्रॉफिट 5,000 रुपये कम हो रहा था। मैंने 5,000 रुपये ऐड किया और नॉर्मल प्रॉफिट हमारा आ गया 55,000। अब हमारा टोटल तीन साल का प्रॉफिट हो रहा है वो 1,75,000 हो जाएगा। इसी प्रॉफिट को लेके हम goodwill के वैल्यूएशन में आ रहे हैं। यहाँ मैंने एवरेज प्रॉफिट निकाला, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा साल, 3 से डिवाइड किया और 2 ईयर परचेज से मल्टीप्लाई कर दिया। सॉल्व करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा goodwill will be one lakh sixteen thousand six hundred sixty seven approx. अगर हमारे को इन एडजस्टमेंट में ओपनिंग स्टॉक या क्लोजिंग स्टॉक के रिगार्डिंग कोई एडजस्टमेंट मिलता है तो एक बात हमको बहुत ध्यान देनी होगी कि ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक दो ऐसे आइटम हैं जो एक नहीं बल्कि दो दो ईयर के प्रॉफिट को इम्पैक्ट करते हैं। क्योंकि जब ओपनिंग स्टॉक में हमारे को कुछ चेंज दिया होगा तो इसका मतलब ओपनिंग स्टॉक अगर हम अंडर वैल्यू करेंगे या ओवर वैल्यू करेंगे तो ये एक साल नहीं दो साल के प्रॉफिट को इफेक्ट करेगा। जैसे मैंने आपके सामने क्लोजिंग स्टॉक रखा, क्लोजिंग स्टॉक का अगर अंडर वैल्यूएशन होगा तो इसका इम्पैक्ट जिस साल में क्लोजिंग स्टॉक अंडर वैल्यू होगा उस साल के प्रॉफिट को कम करेगा, प्लस नेक्स्ट ईयर के प्रॉफिट को बढ़ा देगा, क्योंकि नेक्स्ट ईयर में जाके यही क्लोजिंग स्टॉक ओपनिंग स्टॉक हो जाएगा और वहाँ पर, अ, reduce opening stock debit side को कम करेगा, जिसकी वजह से प्रॉफिट बढ़ेगा। तो एक नहीं दो दो साल में इसके हमको एडजस्टमेंट को देखना है। यहाँ हमारा क्लोजिंग स्टॉक 2019 में चेंज हो रहा था तो यहाँ मैंने 5,000 रुपये प्लस किए हैं। अगर 2020 के भी एडजस्टमेंट होते तो यही 5,000 जो मैंने 2019 में प्लस किए हैं 2020 में माइनस कर देता।
इसके बाद हमारा नेक्स्ट मेथड है Weighted Average profit method. दोस्तों इसको सॉल्व करने से पहले हमको जानना होगा कि वेटेड एवरेज में और सिंपल एवरेज में फ़र्क क्या होता है। तो देखिए Weighted Average profit method वहीं अप्लाई होता है जहां क्वेश्चन में हमारे को ट्रेंड गिवन होगा। अब ये ट्रेंड क्या होता है, तो देखिए अगर हमारे बिजनेस का प्रॉफिट हर साल पिछले साल के कंपैरिजन में या तो बढ़ रहा है या फिर हर साल पिछले साल के कंपैरिजन में घट रहा है, तो इसको हम अपने अकाउंट्स के लैंग्वेज में ट्रेंड बोलते हैं। जब भी कभी ट्रेंड हमको गिवन होगा तब हम goodwill की वैल्यूएशन के लिए Weighted Average profit का इस्तेमाल करेंगे। सपोज यहाँ पर हमारे को पहले साल में दस हज़ार, दूसरे साल में पंद्रह हज़ार, फिर बीस हज़ार और फिर पच्चीस हज़ार, इस तरह से प्रॉफिट गिवन होता है, तो इसका मतलब हर साल प्रॉफिट बढ़ रहा है। या फिर पहले साल में पचास हज़ार का प्रॉफिट है, अगले साल घट के पैंतालीस हज़ार रह गया, उससे अगले साल घट के तीस हज़ार रह गया और उससे अगले साल घट के दस हज़ार रह गया। ऑल्दो हर साल प्रॉफिट आ रहा है लेकिन पिछले साल के कंपैरिजन में कम आ रहा है, तो इसे भी मैं ट्रेंड की <clears throat> परिभाषा में शामिल करूंगा और ट्रेंड के अकॉर्डिंग ही देखूंगा। तो देखिए जब ट्रेंड क्वेश्चन में गिवन होगा तो हम goodwill कैसे वैल्यू करेंगे, तो इसके लिए goodwill वैल्यूएशन के लिए हमारे को Weighted Average method को, अ, सामने रखना होगा। Goodwill as per Weighted Average profit will be weighted average profit into number of year purchase. तो ये Weighted Average profit को कैलकुलेशन करने के लिए हमारे सामने कैसे हम इसको कंप्यूट करेंगे, मैंने आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल ड्रॉ किया है। सपोज तीन साल का प्रॉफिट हमें गिवन है, फर्स्ट ईयर में twenty five thousand, second year में thirty thousand and third year में फोर्टी फाइव थाउजेंड और सॉरी चौथे साल में फोर्थ ईयर में फिफ्टी थाउजेंड का। तो देख सकते हैं हर साल प्रॉफिट बढ़ रहा है। फिर परचेज ईयर हमारे को तीन दिए हैं। Weighted Average profit हम कैसे निकालेंगे, तो देखिए सबसे पहले सीरियल नंबर, पहला साल, दूसरा साल, तीसरा, चौथा, profit twenty five thousand, thirty thousand, forty five thousand and fifty thousand. यहाँ हमारे को इसमें वेट अपने पास से देना होता है। आप कोई भी सीरियल ऑर्डर में वेट दे सकते हैं। मैंने वन टू थ्री फोर दिया है, आप three four five six seven eight nine ten eleven करके कोई भी वेट दे सकते हैं। यहाँ पर प्रॉफिट और वेट हमने रखा, प्रॉफिट और वेट को मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए मैंने प्रॉफिट को ए माना, वेट को बी माना और ए इंटू बी किया। Twenty five into one twenty five, thirty into two sixty, forty five into three one thirty five and fifty into four two lakh. यहाँ पर मैंने, अ, वेटेड प्रॉफिट निकाला, इसका सम किया Weighted Average profit का चार लाख बीस हज़ार रुपये। इधर मैंने वेट का सम किया ten. Weighted average profit will be summation of profit upon summation of weight, जो मेरा चार लाख बीस हज़ार divide by ten, forty two thousand का मेरा Weighted Average profit आ गया। जैसा हमारे सॉल्यूशन में था, weighted goodwill is equal to weighted average profit into number of year purchase. Weighted average profit हमारे सामने है फोर्टी टू थाउजेंड का। मैंने goodwill के लिए इसको weighted average profit into number of year purchase, goodwill आ गई हमारी one lakh twenty six thousand की। इस तरीके से Weighted Average profit के फॉर्मूले में हम goodwill को कंप्यूट कर सकते हैं। इसके बाद तीसरा और इम्पॉर्टेंट फॉर्मूला है हमारा Super profit method. Super profit method में हम goodwill किस तरह से वैल्यूएशन करेंगे, तो goodwill is equal to super profit into number of year purchase. अब ये Super profit कहाँ से आएगा, तो देखिए Super profit के लिए हमारे को super profit will be actual profit minus average profit. जो क्वेश्चन में एक्चुअल प्रॉफिट गिवन होगा उसमें से अगर हम एवरेज प्रॉफिट माइनस कर देंगे तो हमारा Super profit आ जाता है। एक्चुअल प्रॉफिट नॉर्मल क्वेश्चन में हमारे को गिवन ही होता है, Super profit normal profit हमको कैलकुलेट करना होता है। नॉर्मल प्रॉफिट के लिए जो कैपिटल एम्प्लॉयड होगी उस पर हम एनआरआर चार्ज कर देंगे। NRR is normal rate of return. Suppose अगर कैपिटल एम्प्लॉयड पाँच लाख रुपए है और मार्केट में हमारा नॉर्मल रेट दस परसेंट है तो हम कैपिटल एम्प्लॉयड पे एनआरआर का चार्ज करके नॉर्मल प्रॉफिट निकाल लेंगे। अगर किसी क्वेश्चन में हमारे को कैपिटल एम्प्लॉयड गिवन नहीं है तो उस केस में हम टोटल एसेट्स में से एक्सटर्नल लाइबिलिटी माइनस कर देंगे तो भी हमारी कैपिटल एम्प्लॉयड आ जाएंगी। देखिए इसके लिए मैंने आपके सामने एक क्वेश्चन ड्रॉ किया है। एक्चुअल प्रॉफिट सपोज हमारा पचास हज़ार रुपये है, कैपिटल एम्प्लॉयड तीन लाख रुपए है, normal rate of return ten percent है और परचेज ईयर हमारे सामने दो हैं, तो goodwill कैसे आएगी? तो देखिए एक्चुअल प्रॉफिट पचास हज़ार minus normal profit capital employed into normal rate of return three lakh into ten percent तीस हज़ार रुपये आ जाएगा। एक्चुअल प्रॉफिट में से माइनस कर दूंगा, नॉर्मल प्रॉफिट आ जाएगा बीस हज़ार रुपये into number of purchase year two, goodwill आ जाएगी फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ की। लेकिन अगर यहाँ से हमारे एग्जाम में सिर्फ goodwill का ही क्वेश्चन आता है तो goodwill के क्वेश्चन में हमको ये बात ध्यान देनी होगी कि वहाँ क्वेश्चन हमसे सिंपल सिंपल Super profit या goodwill की बात नहीं करेगा। वहाँ हमारे को क्वेश्चन इस तरीके से आएगा असेंबल फॉर्म में। सपोज goodwill हमको गिवन होगी, एनआरआर गिवन होगा, वहाँ क्वेश्चन आपसे कहेगा कैल कंप्यूट करो Super profit या कंप्यूट करके दिखाइए कैपिटल एम्प्लॉयड। तो हमको इसी डेटा को यूज़ करके जो है एक की हेल्प से दूसरा आइटम निकालना होगा और वहाँ पर हमको क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। लेकिन अगर जब हम बड़ा क्वेश्चन कर रहे हैं तो वहाँ हमको सिंपल फॉर्मूले की हेल्प से goodwill मिल जाएगी। चौथा और आखिरी फॉर्मूला है हमारा Capitalisation method. Capitalisation method में जैसे मैंने आपको बताया Capitalisation method में हम दो तरीके से goodwill निकाल सकते हैं, कैपिटलाइजेशन ऑफ Super profit और capitalisation of actual profit. Super profit में हमारा फॉर्मूला होगा goodwill is equal to super profit upon NRR into hundred और एक्चुअल प्रॉफिट के केस में हमारा फॉर्मूला होगा actual profit upon NRR into hundred minus capital employed. चाहे हम अपना क्वेश्चन इस मेथड से सॉल्व करें, चाहे हम अपना क्वेश्चन इस मेथड से सॉल्व करें, आंसर पे कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा। आंसर दोनों ही से बराबर आना चाहिए। एग्जाम में हमारी क्रॉस चेकिंग के लिए भी ये दोनों फॉर्मूले हमको हेल्प करते हैं कि हमारा, हमारी वैल्यूएशन ठीक है या नहीं है। देखिए मैंने आपके सामने एक छोटा सा क्वेश्चन ड्रॉ किया है।
Capital employed suppose ten lakh, normal rate of return ten percent, actual profit है हमारा एक लाख बीस हज़ार रुपये। हमारे को goodwill कंप्यूट करनी है दोनों मेथड से, एक्चुअल प्रॉफिट से भी और Super profit से भी। तो पहले हम एक्चुअल प्रॉफिट से goodwill निकालते हैं। Super profit is equal to actual profit minus normal profit. देखिए Super profit आ जाएगा हमारा actual profit minus normal profit, capital employed into normal rate of return, minus करेंगे, हमारा Super profit आ गया बीस हज़ार रुपये। उसके बाद हम इसको अपने फॉर्मूले में यूज़ करेंगे, एक्चुअल प्रॉफिट के फॉर्मूले में हम यूज़ करते हैं। एक्चुअल प्रॉफिट था हमारा एक लाख बीस हज़ार upon normal rate of return into hundred, इतना हम करेंगे, ये हमारा आ जाएगा बारह लाख रुपए माइनस कैपिटल एम्प्लॉयड दस लाख, माइनस किया हमने, हमारी goodwill आ गई दो लाख रुपए अंडर एक्चुअल profit method. इसी को हम यूज़ करते हैं Super profit method में। तो देखिए Super profit हमारा आया था बीस हज़ार रुपये, super profit upon N R R into hundred, super profit twenty thousand upon N R R ten into hundred use किया हमने, आंसर इज़ टू लाख। चाहे ऐसे निकालिए चाहे ऐसे निकालिए, answer in both case will be two lakh. तो इस तरह से हमने अपने चारों मेथड में goodwill को कंप्यूट करना सीखा। ये नोट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में स्कैन करके डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको निकाल सकते हैं। Thank you.